एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग मस्त और स्वस्थ होंगे। आज कक्षा दस का english का मॉडल पेपर आपके सामने लेकर आया हूँ। आइए देखते हैं। सबसे पहले आपको टाइम बता दें, टाइम आपका three hours fifteen minutes decide किया गया है, जिसमें बेसिकली फिफ्टीन मिनट्स जो आपको पेपर पढ़ने के लिए दिया गया है। मैक्सिमम मार्क सेवेंटी है। कुछ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। पहला है कि first fifteen minutes are allotted to the candidates for the reading the question paper, अर्थात पंद्रह मिनट आपको अलॉट किया गया है क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए। सेकंड है marks are indicated against each questions, कह रहा है कि प्रत्येक प्रश्न के सामने मार्क आप इंडिकेट किया गया है। और तीसरा बता रहा है कि read the questions very carefully before you start answering them, यानी कह रहा है कि अच्छे से आप क्वेश्चन पेपर पढ़िए आंसर देने के पहले, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन ए रीडिंग का, कि रीडिंग में क्या पूछेगा। कह रहा है कि read the following passage carefully and answer the questions below, यानी इसका मतलब है कि अनसीन पैसेज आपके सामने आएगा, उस पैसेज को आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, उसी से रिलेटेड नीचे क्वेश्चंस दिया गया है। क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन है कि what human qualities do help dolphins possess according to the passage, ठीक है। दूसरा है कि what do some people argue that man is superior to dolphin. तीसरा देखिए find out a word in the passage which means perhaps. देखिए परहैप्स का सिनोनिम्स पूछा है, परहैप्स मीन्स होता है शायद। आप पैराग्राफ में जाएँगे तो आपको मिलेगा प्रोबेबल होता है, प्रोबेबल देखिए सब देखोगा यहाँ पर, देखिए <clears throat> प्रोबेबल ए है प्रोबेबल माने संभवतः या शायद। और सेकेंड है find out word in the passage which is opposite of inferior. Inferior means होता है तुच्छ, उसका अपोजिट होता है सुपेरियर। देखिए पैराग्राफ में दिया हुआ है। तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और ध्यानपूर्वक उसका जवाब देंगे। चलिए सेक्शन बी में चलते हैं। सेक्शन बी है writing. Question number two second B में, सेक्शन बी में कि write a letter to your friend to invite him on your birthday party. आप अपने मित्र को पत्र लिखेंगे और उसको इनवाइट करेंगे आप अपने जन्मदिवस पर, ठीक है, उसके पार्टी पर। या, या तो लेटर लिखेंगे। दूसरी बात कह रहा है कि write an application to your principal for issuing transfer certificate. या तो आप लेटर लिखेंगे, नहीं तो कह रहा है आप एप्लीकेशन लिखिए टीसी लेने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि राइट अ रिपोर्ट। एक बात आपको ध्यान में रखना है कि एसे की जगह पर रिपोर्ट या आर्टिकल लिखने के लिए आएगा तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। सबसे ज़रूरी है कि ध्यान से हम पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद सेम एसे की तरह ही जवाब देना है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि write a report Report on the Republic Day celebration. देखिए रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन पर रिपोर्ट आपको तैयार करना है, लिखना है। अब किस हेडिंग के तहत करना है, स्कूल डेकोरेशन यानी स्कूल में डेकोरेशन किस प्रकार का हुआ है, फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी यानी झंडारोहण जैसे होता है उसकी बात कर रहा है, फिर कल्चरल प्रोग्राम के बारे में लिखना है, speech by principal and others और स्पीच जो भाषण होता है प्रिंसिपल के द्वारा उसके बारे में, फिर स्वीट डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। और ये आपको छः नंबर इसके लिए डिसाइड किया गया है। चलिए, अगर आपको रिपोर्ट नहीं लिखना है, आप अगर आपको आर्टिकल लिखने हैं तो लिखा है कि write an article on the importance of morning walk, यानी सुबह का जो वॉक होता है उसका महत्व बताने के लिए साठ से अस्सी शब्दों के बीच में आपको लिखने हैं। किस हेडिंग के तहत, तो बता रहे introduction, fresh air, keeps active and happy all day, good for studies, और अंत में कंक्लूजन को देकर के आप इस आर्टिकल को लिख करके समाप्त करेंगे। तो आपको ध्यान रहे कि एस के जगह पर या तो आप रिपोर्ट राइटिंग करेंगे या आर्टिकल राइटिंग करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं ग्रामर पोर्शन की ओर, सेक्शन सी की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि choose the correct option to answer the following question. आपको यही ध्यान रखना है कि इसमें भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, अर्थात एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएंगे, यानी ऑप्शन दिया रहेगा, प्रश्न ऊपर रहेगा, नीचे ऑप्शन दिया रहेगा। देखिए पहला क्वेश्चन है कि the old man came to me, the old man came to me, इसमें पूछ रहा है कि आइडेंटिफाई the adjective, पहचानना क्या है, एडजेक्टिव को पहचानना है। तो the old man came to me, तो ओल्ड मैन जो ओल्ड शब्द है ना वो आपको क्या है, आपका क्या है, एडजेक्टिव है। तो ऑप्शन में आपके सामने है the came man old, तो श्योर है कि ओल्ड आपका जवाब मिलेगा। तो आपको सारा ऑप्शन नहीं लिखना है, क्वेश्चन लिखिए और आंसर में ओल्ड लिख करके आगे बढ़िए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट चलते हैं। He is working hard, sorry he is hard working man, इसमें आइडेंटिफाई करना है वर्ब को। तो आपको पता है कि he is a hard working man में इज जो है वर्ब है, तो आप वर्ब पे टिक करेंगे और question paper sorry answer sheet में लिखेंगे और आगे की ओर बढ़ जाएंगे, बाकी ऑप्शन को छोड़ देना है। The noun form of strong is, कह रहा है कि जो स्ट्रांग से जो शब्द है ना उसे आपको नाउन बनाना है। स्ट्रांग का देखिए स्ट्रेंज होगा नहीं, स्ट्रांगली होगा नहीं, स्ट्रांगर होगा नहीं, यानी जो नाउन है वो क्या सही होगा, अपना स्ट्रेंथ सही होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि he is worried dot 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 the examination, यानी वरीड के साथ कौन सा प्रीपोजिशन यूज करना उसमें बता रहा है। इन है, ऑन है, अबाउट है, ऑफ है। तो आप जाएंगे सीधे अबाउट के बारे में, अबाउट लिखेंगे, आगे बढ़ेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव है कि I will not go with you, मैं आपके साथ नहीं जाऊंगा। इसको बदलना है पास्ट परफेक्ट टेंस में। और पास्ट परफेक्ट का जो फार्मूला होता है, जो सूत्र होता है, उसका सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट होता है। तो देख लीजिए हैड किसमें आया है, ये आपका आया है, अच्छा नॉट है तो हो जाएगा बी वाले में चले जाएंगे आप, I had not gone with you. देखिए यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को लेकर जाना है पास्ट परफेक्ट टेंस में। ऐसे ही आपके सामने क्वेश्चन पेपर में प्रश्न देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये रहा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है कि change the following as directed in the brackets, यानी ब्रैकेट में जैसा बोला गया है वैसे आपको करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है फाइव का one, Hari said to me why did you do it, change into indirect. ये आपको पता है नरेशन में बदलना है, इनडायरेक्ट में बदलना है। क्वेश्चन नंबर टू है कि who is writing a letter, आपको बताते चले, जवाब भी बताते चले। इसका ऊपर वाले का होगा नरेशन कि हरी आस्क्ड मी वाई, अब यूज आएगा इसकी मी के अनुसार तो हो जाएगा why I had done it, why I had done it. और आपका पैसिव की बात करें, who is writing a letter, तो हो जाएगा हु से बनेगा तो बाई हुम से बनता है, by whom is a letter being written, by whom is a letter being written, इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं, punctuation, punctuate the following using capital letters where as necessary. जहाँ कह रहा है कि जहाँ आपका किसका कैपिटल लेटर की आवश्यकता है वहाँ पर आप यूज करिए और पंक्चुएट करिए। तो देखिए शिखा लड़की का नाम है तो शिखा का जो यस होगा कैपिटल होगा। Said to her friend, friend के बाद कामा और इन्वर्टेड कामा हम लगाएंगे, वाई कैपिटल होगा। Why had you not come to school yesterday question mark inverted comma बंद। ठीक है, ऐसे ही हम अ, इसका जवाब देंगे। फिर आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव सॉरी फोर कह रहा है कि frame a correct sentence by reordering the words, यानी आपको पता है ना रीअरेंज करने के लिए आया है कि was great palace this king a beautiful by built. देखिए इसका हो जाएगा कि this beautiful palace, this beautiful palace built by a great king, या ये भी हो जाएगा कि this beautiful palace was, this beautiful palace was built by the great king. ठीक है, ये आपका रीअरेंज हो जाएगा। और देखिए स्पेलिंग भरने के लिए आया है तो ओबीडियंस हो जाएगा, O B E D I N C obedience. ठीक है, उसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स में ट्रांसलेशन है। ट्रांसलेशन को भी आपको ध्यान में रखना है कि प्रकृति एक जीवित शक्ति है, इसको आप लोग करिए, आसान है, कर लीजिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं लिटरेचर की ओर। ग्रामर पोर्शन हमारा समाप्त होता है, लिटरेचर की ओर चलते हैं सेक्शन डी की तरफ। सेक्शन डी में कह रहा है कि read the following passage, answer the questions given below it. यानी आपके सामने क्या आएगा, पैराग्राफ आएगा आपके प्रोज पोर्शन से और उससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस होंगे। आप प्रोज पोर्शन पढ़ेंगे तो with the satisfied expression he regarded the field of ripe corn. आपको याद आ रहा होगा, जैसे ही आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये तो ए लेटर टू गॉड का है, यानी लेंचो वाला चैप्टर। क्लियर है? क्वेश्चन देखिए, इसके नीचे क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया है कि what did begin to fall along with the rain, यानी कह रहा है कि बारिश के साथ क्या गिरने शुरू हो गए। तो आपको कुछ नहीं लिखना है, आप चले जाएंगे पैराग्राफ में और यहाँ पर लिखा हुआ है कि बारिश के साथ क्या गिरने लगा। तो आप लिए बोलेंगे कि very large stones, very large stones. अब आ जाइए यहाँ पे, हाँ, बिगिन की जगह पे बिगेन का प्रयोग करेंगे, began to fall along with the rain, यानी जो बड़े बड़े हेलस्टोन्स थे वह बर्फ, सॉरी रैन के साथ गिरना शुरू हो गए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि why did the boys go out. तो आपको सिंपल, बच्चे क्यों निकल गए बाहर, तो आपको, आपको पता है कि आप लिखेंगे the boys went out to collect the frozen, frozen pearls, यानी जो बर्फ है ना, बर्फ को इकट्ठा करने बच्चे बाहर निकल गए। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, जो आपके सामने लॉन्ग हम बोलते हैं ना, लॉन्ग क्वेश्चन कह रहा है कि आंसर वन, देखिएगा वन पूछा है, one of the following questions in about sixty words, यानी चार नंबर का आएगा, दो आएगा आपके सामने और एक आपको अटेम्प्ट करने होगा। यानी कह रहा है कि how did Mandela hunger for freedom change his life, question number one है। और क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि give a character sketch of Anne Frank. तो एने फ्रैंक का आठवां क्वेश्चन का दो जो दूसरा है, दोनों में से एक अटेम्प्ट करने हैं आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि आंसर एनी टू, ये भी देखिएगा प्रोज से ही पूछेगा। कह रहा है कि आंसर एनी टू, यानी थ्री आएगा, टू अटेम्प्ट करने होंगे। फॉलोइंग ऑफ the question से अबाउट ट्वेंटी फाइव, ऊपर वाला सिक्सटी शब्द का था और नीचे देखिए twenty five, twenty five words का, दो अटेम्प्ट करने हैं, चार नंबर के अभी है। क्वेश्चन देख लीजिए, describe any two tourist place of Coorg. जैसे कुर्ग वाले चैप्टर से हम लोग पढ़े हैं तो उसमें कह रहा है कि दो ऐसे प्लेसेस का नाम बताइए जो भ्रमण करने योग्य हो। दूसरा क्वेश्चन है कि where was the monthly accounts of the baker recorded. कह रहा है जो बेकर होते थे गोवा के, जो बेकरी का काम करते थे, उनका जो अकाउंट होता था, लेखा जोखा का काम कहाँ होता था, यह प्रश्न पूछ रहा है। और तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि why did Valli want to ride on the bus, और वल्ली बस में सवारी क्यों करना चाहती थी। ठीक है, तीन क्वेश्चन है, तीनों में से आपको दो अटेम्प्ट करने होंगे। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अब दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि मैच the following है, यह भी प्रोज से ही आएगा, यानी प्रोज से आपको पता होना चाहिए कि एक पैसेज आएगा, फिर लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे, फिर आपके सामने मैच the following आएगा। देखिए वेंडर, वेंडर का देखिए हॉकर हो जाएगा, प्रिजर्व का केप्ट सेफ हो जाएगा और मॉन्क का सेज हो जाएगा। मॉन्क मतलब बेसिकली साधु होता है, जो बहुत भिक्षु होते हैं उनको मॉन्क बोला जाता है। ठीक उसी तरह से सेज भी होते हैं, साधु भी होते हैं। क्लियर है, ये रहा क्वेश्चन नंबर टेन। अब हम लोग बढ़ते हैं पोएट्री की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन के साथ। कहता है क्वेश्चन नंबर इलेवन कि read the following extract and answer the questions below. आपको एक बात और बताया था, आपको सबसे पहले जितना भी बोर्ड के द्वारा प्रिस्क्राइब किया गया है, चाहे वो प्रोज हो या पोएट्री हो, उनके मतलब लेखक का नाम और चैप्टर का नाम आपको याद रखने होंगे। ठीक उसी तरह से पोयम और पोएट का भी नाम आपको याद रखने होंगे। जैसे एक देखिए चार लाइन दिया हुआ है पोयम और उससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस दिया गया है। जैसे क्वेश्चन है कि where was the poet standing, तो आपको जवाब बताना है कि पोएट कहाँ खड़ा है। और दूसरा है point out the rhyming words in the stanza. Rhyming words आपको बता दें, जो प्रोज सॉरी पोएट्री का जो अंतिम शब्द होते हैं बिल्कुल तुकबंदी टाइप के होते हैं। जैसे देखिए क्रो है तो स्नो है, और यहाँ मी है तो ट्री है, तो मी का ट्री से और क्रो का स्नो से राइमिंग है, तो आपको क्रो का स्नो और मी का ट्री लिख करके आगे बढ़ जाना, दो नंबर आपका क्लियर। इसे बोलते हैं राइमिंग वर्ड्स। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। नंबर ट्वेल्व क्वेश्चन है कि write the central idea of one of the following poems. देखिए दो पोएम दिया है, उन दोनों पोएम्स का कोई एक सेंट्रल आइडिया आपको लिखना है जो आपका चार नंबर का होगा। या आपको सेंट्रल आइडिया नहीं याद है तो कह रहा है कि write four lines from one of the poems given in the your text book. जो आपके बुक में दिया गया है चार लाइन का पोएम आपको लिखना है, लेकिन ये भी ध्यान रखना है do not copy out the lines given in the question paper. ऐसा नहीं कि जो क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ है वही आप छाप दीजिए, तो ऐसा कतई नहीं करना, ध्यान रहे इस बात का। ठीक है, अब हमारा पोएट्री समाप्त होता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। कह रहे हैं कि answer two of the following questions in in about twenty five words, यानी इसमें भी तीन क्वेश्चंस आएंगे और अटेम्प्ट करने होंगे दो और नंबर होगा चार। चलिए दो दो नंबर का दो अटेम्प्ट करना है। Why is Mrs Pumphrey worried about Tricki, ये क्वेश्चन है। What were the reasons for Matilda unhappiness, question number two है। और क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि what was so strange about the furniture of Mrs Hall. तीन क्वेश्चन है, आपको सिर्फ दो अटेम्प्ट करने हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। नंबर फोर्टीन क्वेश्चन कह रहा है कि answer one, one of the following question in about sixty words. अब देखिए जिस तरह से प्रोज में लॉन्ग आता है उसी तरह से सप्लीमेंट्री में भी लॉन्ग आता है। आया है दो क्वेश्चन, करना है सिर्फ एक। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि give a character sketch of Bholi, Bholi का कैरेक्टर स्केच पूछा है। और क्वेश्चन नंबर उसका टू कह रहा है कि how did Ebright discover an unknown insect hormone. दो क्वेश्चन है, एक अटेम्प्ट करना है चार नंबर का। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं। कह रहा है कि point out true and false, true and false आ गया है, दो नंबर का, सिर्फ दो आएगा, दो नंबर का। कह रहा है कि मटिल्डा ऑलवेज रिमेन हैप्पी, आप पढ़े हैं, ये आपके लिए है, आप बताइएगा। James Herriot was veterinary surgeon, आप बताइएगा ट्रू है कि फॉल्स है, ठीक है, ये आपके पे मैं छोड़ता हूँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बी, बी कह रहा है कि फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ दिया है उसी से, सप्लीमेंट्री से ही। Select the most suitable alternative to complete the following statement, यानी स्टेटमेंट को पूरा करने के लिए आप, अब आप सिंपल है, ग्रिफिन वाज तो शॉपकीपर था कि लैंडलॉर्ड था कि साइंटिस्ट था, क्लर्जीमैन था, तो आप हमको पता है आप जाएंगे साइंटिस्ट पे, तो ग्रिफिन वाज अ साइंटिस्ट टिक करेंगे और जवाब लिखेंगे अपने कॉपी में और आगे बढ़ेंगे। और क्वेश्चन नंबर अंतिम का अंतिम भाग कह रहा है कि रामलाल्स एल्डेस्ट डॉटर वाज, यानी रामलाल की सबसे बड़ी पुत्री का क्या नाम था, सुलेखा, राधा, भोली या मंगला। आपको पता है, आप इसमें लिखेंगे और पेपर को डन बोल देंगे, ठीक है। यही है क्वेश्चन पेपर। इसी प्रकार के क्वेश्चन पेपर आपको बोर्ड एग्जाम में, प्री बोर्ड में देखने को मिलेंगे। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.